अब पूरे राज्य के लिए एक लाइसेंस होगा उसके अतिरिक्त सिंगल पॉइंट लेवी होगी प्राइस डिस्कवरी के लिए electronic auctions होंगे और इसका असर यह होगा कि पूरा राज्य एक प्रकार से एक मार्किट अपने आप में बन जाएगा और राज्यों के भीतर जो fragmented markets हैं वो समाप्त होंगी अलग अलग राज्यों को भी ये कहा गया है कि हर राज्य का अपना लौ है तो जो उनका platform होगा वो एक दूसरे के साथ मिलता जूलता होगा ताकि एक राज्य को एक मार्किट बनाना यादि छोटी छोटी fragmented markets को समात करके बड़ी market बनाना कि seamless transfer of agricultural commodities in the state can take place जिससे किसान के लिए बजार का size बहुत बड़ेगा वो केवल एक captive market तक सीमित रहेगा यह नहीं होगा कि दूसरा कदम इसका है कि राज्यों के भीतर भी समन्वे लाकर उसके platform को एक प्रकार से common करना कि कि आने वाले कल में अगर राज्य के beyond भी जाने की स्थिति हो तो उसके संबंद में विचार किया जा सकता है क्रिशी के इन दो महत्वपूर्ण नर्नियों के इलावा जो स्किल डेवलप्मेंट एक सरकार की स्किल इंडिया स्किलिंग इंडिया कारिक्रम है उसमें के संबंद में भी कल महत्वपूर्ण नर्ने हुए है एक नर्ने है कि नैशनल पॉलसी फॉर स्किल डेवलप्मेंट स्किल डेवलप्मेंट इंडिया और एक स्किल डेवलप्मेंट मिशन यह तीनों को अप्रूफ किया गया है